मैं आपकी हो साधी शेख आज के इस टिटोरियल में मैं आपको यह बताने जा रहे हूं कि आप मैप को किस तरीके से डाउनलूट करके इंस्टॉल करके किस तरीके से किया जाता है क्योंकि आप मैप इसल्फ बहुत मेंगा सॉफवर है इसे आम बंदा या चोटी मोटी और्ग आपको जो है वह 10.5 आप मैप बता रहे हैं यहां पर मेरे पास ही है डेक्स ट्रॉप सेड़ फाइल्स स्टार्ट कर दिया है विजर्ट आ गये है इनको आपने नेक्स्ट करते जाना है यहां पर आएक्सप्ट दा लाइसेंस एग्रिमेंट नेक्स्ट यस कम्प्लीट यस यस ना इंस्टाव कुछ फ़क्त लेगा इंस्टॉलेशन में यस जुगर्पिकल इंफ्रमिशन सिस्टम में काम करने के लिए हमें कहते हैं कि जब भी इनसान मैदाने जंग में जाये तो अपने हतियार साथ लेकर जाने चाहिए तो बिंग यस प्रोफेशनल प्रोफेशनलिस्ट några जया हमारा हतियार है यह हमसे हर में बहुत जरूरी है हम इसे बहुत सारी फंक्शनालिटी पर फ़फार्म कर कर सक्ते हैं यह बहूत सारह सोब्फेयर से मिलकर बनाय जह मझें एन इंशाला सब जल आज इसकी पहली वीडियो है आने वाले next video में में आपको इसको use करना बताँँगी इसको different तरीके से different methods से different functionalities perform करवाते हैं आपको इसको use बताँगी इंशाला सब जल so मैं यह इव अमीद करूँगी कि आप सब को मेरे lectures मेरे videos अच्छी लगी होंगी अच्छी लग रही होंगी और इह नहीं अच्छा बनाने के लिए ही मैं कोशिश करते चाहूंगी इसके तोड़ा time लेगा सूओ अच्छी लगी होंगी झाल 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 यह अल्मोस्ट कंप्लीट हो रहा है द्सकार्ड में कंप्लीट हो चुकी है यहां पर गहां है क्लिटा button to exit the installation wizard so finish हो क्या okay fine अब इसके बाद हमने से crack करना अब यह चलेगा नहीं because यह हम इसका duplicate यूज कर रहे है original नहीं है तो registration के folder पर जाएंगे यह तीन आपके सामने files है इन्हें आप select करेंगे copy करेंगे यहां से my computer पर गए c में गए program file arcgis इंस्टॉल हो चुका हुआ है that's why वो c के अंदर program files की directory के इंदर शो हो रहा है यहां से आपने बिन देखना है बिन में जाके वो तीनों आपने paste कर देना है control plus v कर देना है यहां पर replace कर दीजे continue कर दीजे so finally we are done with it अब हम चलाते हैं arcgis को यह देखिये ना यह हो क्या यह देखिये मैंने इंस्टॉल करके उसका crack करना बताया आपको crack करकर मैंने उसको जो है वो open किया है अभी आपके सामने open हो रहा है और इस तरीके से हम arcgis को जो है वो crack करके यूज कर सकते हैं यह mega software है इसलिए इसे हम पर्चेस नहीं कर सकते यह non-purchasable है एक नॉर्मल बंदे के लिए एक नॉर्मल और्गनेजेशन के लिए सो इसे mostly low cracker के यूज करते हैं ठीक है जै I hope कि मेरी छोटी सी वीडियो से आपका मिसला सॉल हो गया होगा आपको समझाई होगी आपको समझाई होगी और आपको अच्छा लगा होगा यह वीडियो देखकर मैं भी यह अमीद करती हूं कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे और कमेंट्स जरूर कीजेगा अगर कोई प्रॉब्लम आ रहे है तब भी कीजेगा और आप सबसे मेरी यह दिर बताईएगा करनली कमेंट्स जरूर कीजेगा ठीक है thank you so much so अपना खयार रिखे अल्लाहाफ्रस